नमस्कार दोस्तों, Quality HUB India के इस प्रोग्राम में मैं आर्यन विश्वकर्मा आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस प्रोग्राम में हम लोग operational excellence के बारे में जानेंगे। तो दोस्तों, आखिर ये operational excellence होता क्या है? अगर हम इस टर्म को अगर हम लोग ब्रेक करें तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पर दो टर्म आ जाएगी, ऑपरेशनल, दूसरा हो गया एक्सेलेंस। यानी कि ऑपरेशंस में कंपनियां जो भी एक्टिविटी करती है, जो भी ऑपरेशंस करती है, उसमें एक्सेलेंस लाना, ठीक है ना। अभी ऑपरेशन जो है मैन्युफैक्चरिंग से थोड़ा हटके है, थोड़ा सा ब्रॉड टर्म है, क्योंकि ऑपरेशन में मैन्युफैक्चरिंग और नॉन मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी दोनों आती है। यानी कि हम कह सकते हैं कि मैन्युफैक्चरिंग कंपनियों में manufacturing excellence run किया जाता है, है ना। जैसे कि फॉर एग्जांपल कोई ऑटोमोटिव के पार्ट्स बना रहा है, कोई कास्टिंग कर रहा है, कोई फोर्जिंग कर रहा है, कोई मशीनिंग कर रहा है, या कोई एयर कंप्रेसर बना रहा है, कोई मोटर बना रहा है, कोई फैन बना रहा है, कोई घड़ी बना रहा है। ये सारी चीजें क्या हो रही है, मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है। तो मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां में इसे हम manufacturing excellence के नाम से जानते हैं। लेकिन बहुत सारे कंपनियां जहां पर मैन्युफैक्चरिंग नहीं होती है लेकिन ऑपरेशन कुछ ना कुछ तो होती है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल I T कंपनियां है, मैन्युफैक्चरिंग तो नहीं करते हैं लेकिन ऑपरेशन तो होता है, है ना। उसके बाद में के पी ओ है, बी पी ओ है, बैंकिंग है, हेल्थ केयर है। इस तरह से सैकड़ों कंपनियां हैं जहां पर कि मैन्युफैक्चरिंग तो नहीं होता है लेकिन कुछ ना कुछ ऑपरेशंस कैरी करते हैं। तो वहां पर हम ऑपरेशन में एक्सेलेंस लाते हैं, इसलिए हम उसे operational excellence कहते हैं। तो manufacturing excellence और operational excellence सिमिलर चीजें ही हो गई। ऑपरेशन थोड़ा सा ब्रॉड लेवल का टर्म हो गया जिसमें कि manufacturing excellence आप बोल सकते हैं उसका इंटीग्रल पार्ट हो गया। यानी कि मैन्युफैक्चरिंग कंपनी हम इसे कहेंगे manufacturing excellence, और जो कंपनी नॉन मैन्युफैक्चरिंग में होती है वो इसे operational excellence कहती है जनरली। अब इससे मिलता जुलता एक और टर्म है बिजनेस एक्सेलेंस। अब बिजनेस एक्सेलेंस थोड़ा सा और ब्रॉड टर्म हो गया है ना। तो बिजनेस एक्सेलेंस में कुछ और फिलोसॉफी होती है, बिजनेस एक्सेलेंस कुछ मॉडल होता है, कभी उस पर भी एक वीडियो बना देंगे। तो खैर हम फिलहाल में भी operational excellence पे फोकस करते हैं। यानी कि हमारा पर्पज यहां पर होता है हम जो ऑपरेशंस कर रहे हैं उसमें एक्सेलेंस लाना। अब इस operational excellence को शॉर्ट में O P E x यानी कि opex के नाम से भी जाना जाता है। अब इंडस्ट्री में काफी सारे जगहों में शॉर्ट फॉर्म इस्तेमाल किया जाता है, तो operational excellence को हम opex भी कहते हैं। अब ऑपरेशन में एक्सेलेंस लाने के लिए हमको कुछ ना कुछ मैथडोलॉजी तो इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो मैथडोलॉजी कौन सा रहेगा? अब बहुत सारे मैथडोलॉजी इस्तेमाल किए जा सकते हैं, जिसमें से कि बहुत कॉमनली यूज जो मैथडोलॉजी इस्तेमाल किया जाता है उसमें सिक्स सिग्मा हो गया, लीन सिस्टम हो गया, इसके अलावा और भी हैं जैसे काइजन हो गए, कंटिन्यूअल इंप्रूवमेंट के और प्रोसेसेस होते हैं, ठीक है ना। तो इन सारे मेथोडोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है ऑपरेशन में एक्सीलेंस लाने के लिए। अब अगर Quality HUB India की अगर बात करें तो Quality HUB India में operational excellence से पर्टेनिंग हमारे पास में कोर्स है सर्टिफाइड operational excellence मैनेजर, बहुत बढ़िया कोर्स है। लीन पर कोर्सेस हैं, लीन एक्सपर्ट है, गोल्ड है, सिल्वर है, बेसिक्स ऑफ लीन मैन्युफैक्चरिंग है। और इसके बाद में अगर सिक्स सिग्मा की बात करें तो सिक्स सिग्मा में भी काफी सारे कोर्सेज हैं। व्हाइट बेल्ट से लेके yellow belt, green belt, black belt, master black belt level तक के सर्टिफिकेशन प्रोग्राम्स हैं जो कि ग्लोबली अक्रेडिटेड और इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज हमारे कोर्सेज हैं। साथ ही साथ ढेरों कंटिन्यूअल इंप्रूवमेंट के जो दूसरे मेथोडोलॉजी हैं, बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं, उनके भी कोर्सेज हमारे पास में अवेलेबल है। आप उनको हमारे पोर्टल में एक्सप्लोर कर सकते हैं। वैसे काफी सारे हमने शॉर्ट वीडियो यूट्यूब पे बना के भी डाले हुए हैं, आप उनको भी चेक करके बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो अब अगर हम बात करते हैं operational excellence की, तो हम इन टूल का इस्तेमाल करेंगे या मेथोडोलॉजी का इस्तेमाल करेंगे। अब इन मेथोडोलॉजी का इस्तेमाल करें करेंगे क्या, है ना, तो ऑपरेशन में एक्सीलेंस लाएंगे। इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब हो गया कंपनी की जो एफिशिएंसी है। अब एफिशिएंसी में बहुत तरह की एफिशिएंसी हो सकती है, हमारे ऑपरेटर की या वर्कर की एफिशिएंसी हो गई, मशीन की एफिशिएंसी हो गई, है ना, ऑर्गेनाइजेशनल एफिशिएंसी को बढ़ाना, वेस्ट में रिडक्शन करना, ये टिपिकली हमारा टारगेट होता है operational excellence में। तो दोस्तों यहां पर हमने ब्रॉड लेवल में तीन चीजों को समराइज किया है जो कि हम operational excellence के माध्यम से अचीव करते हैं या फोकस करते हैं। पहला हो गया रेजिंग एफिशिएंसी, यानी कि हमारे जो काम करने की जो एफिशिएंसी है उसको हम बेटर करेंगे। अब अगर मैन्युफैक्चरिंग में काम कर रहे हैं तो हम मशीन का इस्तेमाल करेंगे, तो मशीन की एफिशिएंसी को इंप्रूव करना, ऑपरेटर की एफिशिएंसी को इंप्रूव करना, ठीक है ना। और भी काफी सारे मैट्रिसेस होते हैं हम इस्तेमाल करते हैं, उनमें इंप्रूवमेंट लाना। दूसरा हो गया रिड्यूसिंग एक्सपेंसेस, जो हम खर्चे कर रहे हैं उसमें कमी लाना। इसका मतलब हो गया जो अनवांटेड एक्सपेंसेस हैं उसमें कमी लाना और वैल्यू एडिशन को ऑप्टिमाइज करना, ये प्राइमरी फोकस होता है। और थर्ड हो गया stabilising the workforce. Workforce को कैसे स्टेबलाइज करेंगे? उनको मोटिवेट करेंगे, उनके लिए एम्प्लॉय एंगेजमेंट के प्रोग्राम को रन करेंगे, उनकी कॉम्पिटेंसी को इन्हांस करेंगे, उनके स्किल्स को बढ़ाएंगे, है ना। ये सारे तरीके हो जाएंगे हमारे वर्कर को मोटिवेट करके उनको स्टेबलाइज करने के, ताकि हमारा एट्रिशन में भी कमी आए, सेफ्टी में इंप्रूवमेंट हो और एक्सीडेंट में भी कमी आए। अब दोस्तों बात करते हैं ब्रॉड लेवल में कि operational excellence के क्या क्या बेनिफिट हो सकते हैं। वैसे हमने कुछ बेनिफिट्स तो ऑलरेडी डिस्कशन कर लिए हैं, है ना, फिर भी फॉर्मली इसको समराइज कर लेते हैं। इंप्रूविंग प्रोडक्टिविटी, तो जो कंपनी जिस भी तरह के एक्टिविटीज में एंगेज्ड हैं उनमें प्रोडक्टिविटी में इंप्रूवमेंट करना, है ना, ये काफी क्रिटिकल होता है हर एक ऑर्गेनाइजेशन में। तो जो भी प्रोडक्टिविटी का भी लेवल है उसमें दस परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट, है ना, ये month on month, year on year, इसमें कंटिन्यूअसली इंप्रूवमेंट होते रहना चाहिए। इंक्रीजिंग रेवेन्यू, ये तो अल्टीमेटली हर एक कंपनी का टारगेट होता ही है कि टॉप लाइन यानी कि रेवेन्यू में बढ़ोतरी करना, बॉटम लाइन यानी कि प्रॉफिट में भी बढ़ोतरी करना। तो दोनों काफी क्रिटिकल ट्रिगर होते हैं टॉप मैनेजमेंट के लिए, उसमें कंटिन्यूअसली हमको इंप्रूवमेंट करना है, ठीक है ना। Enable long term growth, company के ग्रोथ को लॉन्ग टर्म के हिसाब से सेट करना, विजन बनाना, उसके लिए मिशन बनाना, गोल और स्ट्रेटेजी बनाना, उसके लिए फिर प्रोजेक्ट वगैरह लेके उसको डिप्लॉयमेंट करना और उसके लिए हमको एम्प्लॉय एंगेजमेंट के प्रोग्राम को रन करना होता है। तो ये सारा जो ताना बना रहता है ये operational excellence के मॉडल में ये मिला जुला रहता है। तो इसको अगर डिटेल में समझना चाहते हैं तो हमारे जो operational excellence का जो कोर्स है आप उसको एक्सप्लोर कर सकते हैं। Boost maintenance efficiency and cost, तो मशीन जो आपके रन हो रही है उसमें मेंटेनेंस के एफिशिएंसी को बढ़ाना, ब्रेकडाउन में कमी करना और मशीन के अवेलेबिलिटी को इंप्रूवमेंट करना, रिपेयर और मेंटेनेंस के कॉस्ट में कमी लाना, ये भी काफी क्रिटिकल एम होता है। ब्रेकडाउन में कमी लाना हमने ऑलरेडी डिस्कशन कर लिया है। मेक प्रोडक्शन मोर कंसिस्टेंट, है ना, प्रेडिक्टेबल बनाना, प्रोडक्शन को रिपीटेबल बनाना और उसमें जो लॉसेस वगैरह हो रही हैं लॉसेस में कमी लाना। अब जब लॉसेस की बात करते हैं, बाकी सारी चीजों की बात करते हैं, वेस्ट की बात करते हैं, तो लीन मेथोडोलॉजी काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है। और साथ ही साथ हम टी पी एम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। टी पी एम हम बात करते हैं जीरो बैड की, यानी कि जीरो ब्रेकडाउन, बी से हो गया ब्रेकडाउन, ए से हो गया एक्सीडेंट और डी से हो गया डिफेक्ट, यानी कि ब्रेकडाउन को जीरो करना, एक्सीडेंट को जीरो करना और डिफेक्ट को जीरो करना। तो हम टी पी एम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये भी काफी फेमस मेथोडोलॉजी होता है ऑर्गेनाइजेशन में कंटिन्यूअल इंप्रूवमेंट करने के लिए। और कंपनी की फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाना है ना, ताकि जब मार्केट में कुछ रिसेशन आए या हमारे कस्टमर जो हैं वहां पर अगर कुछ डिमांड में अगर कुछ अप एंड डाउन होती है तो ऑर्गेनाइजेशन में इतनी फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए कि उसके हिसाब से अपने आप को एडजस्ट कर पाए, नहीं तो हम सर्वाइव भी नहीं कर पाएंगे। तो ये दोस्तों ब्रॉड लेवल में हमारे कुछ क्रिटिकल बेनिफिट्स हो गए operational excellence इनिशिएटिव को किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में ड्राइव करने के लिए। अब बात करते हैं कुछ important components of operational excellence, क्योंकि अगर ये सक्सेसफुली इंप्लीमेंट नहीं होंगे, प्रॉपरली अगर काम नहीं करेंगे, तो आपके ऑर्गेनाइजेशन में operational excellence भी सही तरीके से काम नहीं करेगा, ठीक है ना। तो इसमें तीन एलिमेंट हो गए। पहला हो गया creating a holistic environment, organisation में इतना अच्छा एनवायरनमेंट बनाना जहां पर कि लोग आसानी से काम कर पाए, एक दूसरे के साथ मिलकर काम कर पाए और कंटिन्यूअल इंप्रूवमेंट हो पाए, ठीक है ना। प्रोजेक्ट लिए जा रहे हैं, लगातार उसमें इंप्रूवमेंट किया जा रहा है, नया नया बेंचमार्क लिया जा रहा है, कंपटीटर को पीछे कर रहे हैं, ठीक है ना, और हमारा रेवेन्यू बढ़ रहा है। तो ये सारा होलिस्टिक एनवायरनमेंट डेवलप होने के बाद ही हो सकता है। दूसरा हो गया कोलैबोरेटिव वर्कफोर्स, जहां पर कि डिपार्टमेंट एक दूसरे का टांग नहीं खींच रहे हैं, सब मिलजुल के काम कर रहे हैं। ऑर्गेनाइजेशन का जो ओवरऑल ऑब्जेक्टिव है उसको अचीव करने के लिए सारे डिपार्टमेंट मिलके साथ में काम कर रहे हैं। उस तरह का कल्चर को क्रिएट करना ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट एम होता है जो कि operational excellence के माध्यम से हम अचीव करते हैं। और थर्ड हो गया committed leadership. Of course leadership के या टॉप मैनेजमेंट कमिटमेंट के बिना कोई भी इनिशिएटिव सक्सेसफुल नहीं हो सकता है। सबसे पहला तो मंत्रा यही है कि टॉप मैनेजमेंट का कमिटमेंट होना चाहिए। तो ये भी की एलिमेंट आ गया हमारे operational excellence के लिए। तो अच्छा एनवायरनमेंट क्रिएट करेंगे, कोलैबोरेटिव वर्कफोर्स होगा और टॉप मैनेजमेंट कमिटमेंट होगा। अगर ये तीनों चीजें सही तरीके से काम करेंगी तो फाउंडेशन आपका स्ट्रांग रहेगा और लगातार आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, रेवेन्यू में बढ़ोतरी होगी, प्रॉफिट बढ़ेगा, आपका कस्टमर सेटिस्फाइड रहेगा, नए नए प्रोडक्ट आप मार्केट में लॉन्च करेंगे, नए नए सेगमेंट में आप एंटर करेंगे, नए नए ज्योग्राफी में आप एंटर करेंगे और आपकी रेवेन्यू बढ़ती जाएगी। तो दोस्तों operational excellence के जहां तक हम बात करते हैं तो operational excellence में भी काफी सारे मॉडल्स का इस्तेमाल किया जाता है। उसमें से एक इंपॉर्टेंट मॉडल जो इस्तेमाल किया जाता है वो है सीजीओ सिंगो का। सीजीओ सिंगो काफी फेमस नाम है operational excellence के एरिया में। इनफैक्ट हम लीन मैन्युफैक्चरिंग एरिया में उन्हें काफी बड़ा कंट्रीब्यूशन मानते हैं। पोकायोके के जो कॉन्सेप्ट है उन्होंने डेवलप करवाया था। साथ ही साथ एस एम ई डी यानी कि single minute exchange of dies, इसके कॉन्सेप्ट को भी सीजीओ सिंजो ने ही दिया था और उनके नाम से ही जो अवार्ड है operational excellence का वो दिया जाता है। तो वैसे काफ़ी सारे मॉडल्स अवेलेबल है मार्केट में और बहुत सारे अलग अलग तरह के स्ट्रक्चर भी होते हैं operational excellence इनिशिएटिव को ड्राइव करने के लिए। काफ़ी सारे कॉर्पोरेट ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनके साथ में Quality HUB India काम करती है, उनके अपने operational excellence के खुद के मॉडल हैं। इनफैक्ट मैंने पर्सनली भी आ, काफ़ी सारे मल्टीनेशनल कंपनी में operational excellence हेड के तौर पे काम किया है, जहां पर कि मैंने पैन इंडिया लेवल में या ग्लोबल लेवल में भी मैंने इनिशिएटिव्स को ड्राइव करवाया है operational excellence और बिजनेस एक्सेलेंस, जहां पर कि हमने खुद भी अपना मॉडल बनाया हुआ है बिजनेस एक्सेलेंस का, operational excellence का। और हर एक ऑर्गेनाइजेशन के अलग अलग प्रोडक्ट, अलग अलग प्रोसेसेस होते हैं और अलग अलग कॉम्प्लेक्सिटी होती है, मैच्योरिटी लेवल अलग अलग होता है, तो उनको ध्यान में रखते हुए अपना आप मॉडल भी डेवलप कर सकते हैं। वैसे हम यहाँ पर एक सिंपल सा स्ट्रक्चर देखने वाले हैं operational excellence का, जो कि ऑर्गेनाइजेशन टू ऑर्गेनाइजेशन वैरी भी कर सकता है। तो कुछ फाउंडेशंस होते हैं किसी भी स्ट्रक्चर के, इनाबलर्स होते हैं और इन इनाबलर्स से हम रिजल्ट अचीव करते हैं और यहाँ पर जो हमारा अल्टीमेट अचीवमेंट होगा operational excellence होगा, ऑपरेशन में एक्सेलेंस लाना, ठीक है ना, ये हमारा एम रहेगा। तो फाउंडेशन क्या हो जाएगा? कंपनी की स्ट्रैटेजी, यानी कंपनी का कोई विजन होगा, उसके लिए मिशन बनेगा, स्ट्रैटेजिक रोड मैप बनेगा, रोड मैप को अलाइन करने के लिए आपके पास में प्रॉपर स्ट्रक्चर होना चाहिए। कौन से डिपार्टमेंट रहेंगे, कौन टॉप में रहेगा, कौन किसको रिपोर्ट करेगा, किसकी क्या रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी, ये सारा आप स्ट्रक्चर बनाएंगे। सिस्टम्स और प्रोसेसेस वगैरह डिफाइन करेंगे। इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है कंपनी का जो मैनेजमेंट सिस्टम्स होता है वो स्ट्रांग रहना चाहिए। जो बेसिक का क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम के जो डॉक्यूमेंट होते हैं, प्रोसीजर्स होते हैं, फॉर्मेट होते हैं, जो ऑब्जेक्टिव होते हैं, प्रॉपरली डिफाइंड होना चाहिए। इन फाउंडेशन के बिना आप एक्सीलेंस की बात नहीं कर सकते हैं। तो जनरली दोस्तों जब हम कोई नया मॉडल डेवलप करते हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए, तो पहले तो हम ध्यान देते हैं कि कंपनी का फाउंडेशन कैसा है। अगर कंपनी का फाउंडेशन ही नहीं होगा, बेसिक सिस्टम्स ही जगह पे नहीं होगी, बेसिक फाइव एस ही नहीं किया जा रहा होगा, तो आप किस तरीके से एक्सीलेंस की बात करेंगे, ठीक है ना। तो बेसिक फाउंडेशन होना जरूरी है, उसी के हम यहां पर चर्चा कर रहे हैं पहले वाले कॉलम में, ठीक है ना। तो प्रोसेस एंड सिस्टम्स होना जरूरी है। प्रोडक्ट एंड सर्विसेज पे आपका फोकस होना चाहिए, प्रॉपरली डिफाइंड होना चाहिए, प्रोसेस प्रॉपरली रन करने चाहिए। और इससे आपका इनेबलर लिंक्ड होता है जो कि आपको इनेबल करता है आपके रिजल्ट को अचीव करने के लिए, ठीक है ना। परफॉर्मेंस मैनेजमेंट, प्रोसेस के परफॉर्मेंस और इंडिविजुअल के परफॉर्मेंस, मशीन का परफॉर्मेंस, सभी चीजों के परफॉर्मेंस को प्रॉपरली हम मैनेज करेंगे। लीडरशिप कमिटमेंट रहेगा, पीपल और कल्चर, प्रॉपर कल्चर डेवलप करना है, लोगों की कॉम्पिटेंसी को एनहांसमेंट करना है, एम्प्लॉय एंगेजमेंट के प्रोग्राम को रन करना है, ठीक है ना। तो कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट या कंटिन्यूअल इंप्रूवमेंट भी लगातार चलते रहना चाहिए। इसके बहुत सारे तरह के प्रोग्राम्स होते हैं, five S, kaizen, quality circle या सी I P के प्रोजेक्ट्स या सिक्स सिग्मा के प्रोजेक्ट्स, बहुत तरह के मेथोडोलॉजी होते हैं, आप उनको इस्तेमाल करके कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट के प्रोजेक्ट्स वगैरह रन कर सकते हैं। अब ये सब इंडिविजुअल लेवल में काम नहीं करता है, सारी चीजें इंटीग्रेटेड होती है। अगर आप सिक्स सिग्मा के प्रोग्राम को भी रन करेंगे तो बिना कल्चर का वो नहीं होगा और उसमें भी परफॉर्मेंस मैनेजमेंट आएगा, है ना। प्रोसेस के परफॉर्मेंस को मॉनिटरिंग करेंगे, टीम के परफॉर्मेंस को मॉनिटरिंग करेंगे और इंडिविजुअल लीडर्स के परफॉर्मेंस को भी हम मॉनिटरिंग कर सकते हैं। मॉनिटरिंग करेंगे तो उससे गैप निकल के आएगा और उस गैप पर एक्शन लेंगे तो ओवरऑल में सभी के परफॉर्मेंस में इंप्रूवमेंट भी होगा। इसके अलावा रिस्क एंड क्वालिटी मैनेजमेंट, जो भी ऑर्गेनाइजेशंस के रिस्क रहेंगे, चाहे फाइनेंशियल रिस्क रहा, बिजनेस रिस्क रहा, सेफ्टी रिस्क रहा, है ना, हर तरह के रिस्क को आइडेंटिफाई करेंगे, रिस्क को मिटिगेट करेंगे, मिनिमाइज करेंगे और क्वालिटी मैनेजमेंट को स्ट्रॉन्ग करेंगे। ये सारी चीजें जब हम करते हैं तो हम operational excellence की तरफ जाते हैं। ये बहुत ही सिंपलिस्टिक तरीके से मैंने इस स्ट्रक्चर को एक्सप्लेन करने की कोशिश किया है। चीजें काफी सारे और भी डिटेल में रहती है operational excellence मॉडल में। तो जब आप इस पर वर्कआउट करेंगे तो आपको सारे एलिमेंट को छोटे छोटे पार्ट में ब्रेक करना पड़ता है।
कौन करेगा, कैसे किया जाएगा, कब किया जाएगा, कहां पर करना है, कहां नहीं करना है, इन सारी चीजों को प्लान करना पड़ता है। और ये जर्नी जो होता है टाइम लगता है। ऐसा नहीं कि आपने आज डिसाइड किया कि operational excellence करना है और अगले दिन आपका operational excellence हो गया है। कुछ कुछ जगहों में तो सालों लगते हैं operational excellence के इनिशिएटिव को ड्राइव करके मैच्योर होने में, और इसको कुछ जगहों में स्टेप बाय स्टेप या फेजेस में भी डिवाइड किया जाता है, जहां पर कि हम एक फेज को कंप्लीट करते हैं, उसका दूसरे फेज में जाते हैं, फिर तीसरे फेज में जाते हैं। इस तरीके से भी उसको हम ट्रैक करते हैं। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि इस मॉड्यूल से आपको ब्रॉड लेवल में operational excellence क्या होता है या manufacturing excellence क्या होता है क्लियर हुआ होगा। अगर आपको लगता है कि मैंने कुछ मिस किया है या मुझे कुछ ऐड करना चाहिए था, कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। वीडियो अगर पसंद आया दोस्तों, इसको लाइक करना ना भूलें, और अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी क्लिक कर लें। वीडियो का लिंक अपने दोस्तों के साथ में जरूर शेयर करें ताकि उनको भी कुछ नया सीखने का और आगे बढ़ने का मौका मिले। और हाँ दोस्तों, हमारे Online training कम सर्टिफिकेशन प्रोग्राम का बेनिफिट जरूर उठाएं। आप हमारे पोर्टल पर जाके ढेरों कोर्सेज हैं, आप उनको एक्सप्लोर कर सकते हैं, घर बैठे सीख सकते हैं, अपने करियर को नई ऊंचाई में लेके जा सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि Quality HUB India आप कंपनी में आके कोई ट्रेनिंग प्रोग्राम करे, किसी तरह की कंसल्टेंसी की रिक्वायरमेंट है, तो उसके लिए भी आप हमें हमारे मेल आईडी पे या हमें कॉल करके भी डिस्कशन कर सकते हैं। हम आपके साथ में जुड़ के आपके ऑब्जेक्टिव को अचीव करने में आपको हम हेल्प करेंगे। टेक केयर दोस्तों, जय हिंद।